आज लाई हूँ आपके लिए super tasty, super healthy pizza की रेसिपी। बाहर से लेने जाएँगे चार पाँच सौ रुपए का आएगा इतना बड़ा pizza, जो हम घर पर बना सकते हैं बहुत ही सस्ते में, सिर्फ़ सौ रुपए में पूरे परिवार के लिए बना सकते हो। गेहूँ के आटे का प्रोटीन से भरपूर ये हेल्दी pizza, बिना ईस्ट, बिना अवन, बिना किसी इनो के और बिना किसी झंझट के झटपट बनाएँगे। तो हेलो एवरीवन, मैं सविता स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने चैनल Cook Touch Hindi पे। चलिए फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए फटाफट से ले लेते हैं यहाँ पर दो कटोरी गेहूँ का आटा, जिससे हम रोटी बनाते हैं। आधा छोटा चम्मच नमक डाल देते हैं इसमें और एक छोटा चम्मच डालेंगे पिसी हुई चीनी। चीनी यहाँ पर ज़्यादा नहीं डालनी है, थोड़ी ही इस्तेमाल करेंगे। अब यहाँ पर एक चम्मच डालेंगे बेकिंग पाउडर। तो यहाँ पर जो चम्मच हम नॉर्मली चावल खाने के लिए इस्तेमाल करते हैं ना, वही चम्मच लेनी है। अब बेकिंग पाउडर का आधा यहाँ पर हमने लेना है बेकिंग सोडा। बस इन सभी चीज़ों को डालकर अच्छी तरीके से एक दो बार हम इसे छान लेंगे ना, तो जो pizza का बेस है ना, जो ब्रेड है, बहुत ही हल्की फुल्की और बहुत ही अच्छी जालीदार बनेगी बिना किसी ईस्ट के। आप देखिए, बनाकर ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा ये pizza. चलिए एक चम्मच डाल देते हैं यहाँ पर रिफाइंड ऑयल और साथ ही में डालेंगे यहाँ पर आधा कप दही। दही खट्टा होगा तो भी चलेगा, इससे हमारा जो pizza का बेस है और भी अच्छा बनेगा, जाली अच्छी आएगी। अब इसे डालकर एक बार अच्छी तरीके से हम इसे मिक्स कर लेते हैं दही के साथ में। और यहाँ पर अब हम इस्तेमाल करेंगे पानी का। तो पानी यहाँ पर हमने बहुत ज़्यादा एक ही बार में नहीं डालना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आपको एकदम सॉफ्ट डो लगाना है pizza के लिए। pizza का जो डो है, ध्यान रखिएगा बिल्कुल भी हार्ड नहीं होना चाहिए। इस तरीके का एकदम सॉफ्ट डो लगाइएगा, इसमें से आराम से दो बड़े pizza बन जाएँगे। अब इसके ऊपर थोड़ा सा हम बाद में पानी लगा देते हैं, क्योंकि हम इसे अब ढककर रखेंगे हल्के से गीले कपड़े से और आधे से एक घंटे के लिए रख दीजिए, ताकि जो आटा है अच्छी तरीके से फर्मेंट हो जाए, फूल जाए और इससे हमारी pizza की ब्रेड बहुत ही बढ़िया बनेगी। चलिए इस साइड रखते हैं। अब यहाँ पर हम बनाएँगे तंदूरी मसाला। तो इसके लिए एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर लेंगे, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा तंदूरी मसाले का। एक चम्मच लेंगे धनिया पाउडर, आधा चम्मच लेंगे यहाँ पर जो कुटा हुआ जीरा। मैंने यहाँ पर कच्चे जीरे को कूट कर इसका पाउडर बनाया है, तो ये मैंने डाल दिया है। साथ ही में एक चौथाई चम्मच यहाँ पर वन फोर टी स्पून गरम मसाला लेना है, बहुत ज़्यादा नहीं लेंगे। और यहाँ पर एक चम्मच लेना है कद्दूकस किया हुआ लहसुन और अदरक। एक चौथाई चम्मच ही यहाँ पर हमने लेना है काला नमक और एक चौथाई चम्मच ही यहाँ पर नॉर्मल सादा नमक लेना है हमें। और अब आधा छोटा चम्मच यहाँ पर हमने कसूरी मेथी लेनी है, इससे बहुत ही बढ़िया खुशबू और फ्लेवर आएगा हमारे तंदूरी मसाले में। साथ ही में दो बड़े चम्मच यहाँ पर गाढ़ा दही लेना है, आपको ध्यान रखिएगा दही खट्टा ना हो और बहुत ही बढ़िया क्रीमी दही होना चाहिए, तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इसका। चलिए अब यहाँ पर हम लेंगे सरसों का तेल यानी कि मस्टर्ड ऑयल, जिसको मैंने अच्छे से गर्म कर लिया, उसके बाद ठंडा कर लिया है। दो टेबल स्पून डालेंगे और बस अभी अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं और ये हमारा बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल तंदूरी मसाला रेडी हो चुका है। अब क्या करेंगे, इसमें से हमने थोड़ा सा ये जो मसाला है निकाल करके साइड रखना है। बहुत ज़्यादा नहीं, एक चम्मच के करीब निकाल कर साइड रख देते हैं और बाकी का जो मसाला है इसमें डाल देंगे एक कटोरी भीगी हुई सोयाबीन। यहाँ पर मैंने इनको अच्छे से भिगा लिया था, पहले ही अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। इनको तीन से चार बार मैंने अच्छे से धो लिया है और जो बड़े साइज़ की है उनको हम इस तरीके से कट कर लेंगे। आप चाहें तो कट कर सकते हैं या फिर ऐसे भी डाल सकते हैं। अच्छे से मिक्स करेंगे मसाले के साथ में और इसके बाद इसे ढक कर रख देंगे ताकि जो मसाला है इसमें अंदर तक जाए और ये जो सोयाबीन है बहुत ही बढ़िया जूसी बने। तो चलिए इसे हम साइड रख देते हैं और अपनी बाकी की तैयारी कर लेते हैं। अब यहाँ पर मैंने लिया है आधा कप के करीब इस तरीके से कटा हुआ पनीर। तो यहाँ पर पनीर आप कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से। अब ये जो मसाला हमने एक चम्मच बचा के रखा था पनीर में डालकर इसे भी मैरिनेट करेंगे इसी मसाले से, बस और कुछ नहीं डालना है। तो ये भी बहुत ही फ्लेवरफुल पनीर रेडी हो चुका है। अब गैस पर एक पैन चढ़ा देते हैं। इसमें यहाँ पर हम डालेंगे जो सोयाबीन मैरिनेट करके रखी थी ना मसाले के साथ में, बस ये डाल देते हैं। गैस के फ्लेम को अभी ऑन नहीं करेंगे। इसमें एक चम्मच बटर डालेंगे यानी कि मक्खन। आप चाहे तो इसकी जगह रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। आप गैस की फ्लेम को ऑन करके इसे अच्छे से भूनेंगे ताकि जो मसाले हैं सभी अच्छे से भुन जाए और जो दही हमने डाला था वो थोड़ा सा ड्राई हो जाए। देखिए इस तरीके से थोड़ी सी ड्राई होनी चाहिए सोयाबीन इस तरीके की, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक थाली लेंगे। मैं इसी में pizza बनाने वाली हूँ, मैं थोड़ा बड़ा pizza बना रही हूँ। तो हम यहाँ पर इंस्टेंट गार्लिक बटर बना रहे हैं। थोड़ा सा कद्दूकस किया हुआ मैंने लहसुन लिया है और यहाँ पर मैंने मक्खन लिया है। रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए। अच्छे से पूरी थाली में लगा देंगे, देख सकते हैं आप कुछ इस तरीके से। चलिए अब हम क्या करेंगे, जो हमने डो लगा कर रखा था ना pizza के लिए, इसमें से मैंने आधा ले लिया है। दो pizza बना रहे हैं ना, तो बस इस तरीके से इसको रख करके हमने हाथों से इस तरीके से हल्का हल्का सा प्रेस करते हुए पूरी थाली में इसे फैला देना है। ध्यान रहे चारों तरफ एक जैसा आपको फैलाना है, कहीं से मोटा कहीं से पतला नहीं होना चाहिए। साइड में हल्का सा मोटा रखेंगे ताकि बिल्कुल ऐसा लगे जैसे कि हमने इसे बाहर से लाया है। अब एक कांटा चम्मच लेंगे, इस तरीके से प्रिक कर लेंगे ताकि जो डो है बीच में से फूले ना। इसके बाद इस पे लगाएंगे pizza सॉस या फिर आप शेजवान सॉस भी ले सकते हो यहाँ पर। तो मैंने शेजवान सॉस का इस्तेमाल किया है, बच्चों के लिए बना रहे हैं, थोड़ा सा कम लगाइएगा, तीखा रहता है। इसके बाद इस पे डाल देंगे यहाँ पर मोज़रेला चीज़। चीज़ आपको जितना पसंद है आप उतना डाल सकते हो यहाँ पर, जो भी चीज़ आप खाते हो। और इसके बाद यहाँ पर हम ये जो सोयाबीन हमने रखी है ना फ्राई करके, इसको हम डाल देते हैं। इसके बाद ये जो मैरिनेट किया हुआ पनीर है, तो ये पनीर हम थोड़ी थोड़ी दूरी पर इस तरीके से रख देंगे। उसके बाद हम कुछ वेजिटेबल्स का इस्तेमाल करेंगे। आपको जो पसंद है वेजिटेबल्स वो आप ले सकते हैं। मैंने कैप्सिकम और प्याज ली है। इसके बाद थोड़ा सा चीज़ जाएगा इसके ऊपर और फिर हम डालेंगे थोड़ी सी pizza हर्ब्स, ओरिगेनो हर्ब्स और थोड़ी सी स्पाइसी रखने के लिए आप थोड़ी सी चिली फ्लेक्स का इस्तेमाल भी कर सकते हो।
चलिए रेडी हो चुका है। अब यहाँ पर मैंने 10 मिनट पहले ही इस कढ़ाई को प्री हीट कर लिया है, यानी कि गर्म कर लिया है। आयरन की कढ़ाई का मैं इस्तेमाल कर रही हूँ और बर्तन पुराना ही लीजिएगा, थोड़ा सा कभी कभी बेकिंग में थोड़ा सा जल जाता है। तो एक स्टैंड रखा है, इसके ऊपर ही मैं ये थाली को रख दूँगी, ऊपर से ढककर कवर कर दूँगी और 15 मिनट के बाद मैं इसे चेक करूँगी। तो 15 से 20 मिनट का आराम से समय लग जाएगा आपको। कभी-कभी बर्तन का भी फ़र्क पड़ जाता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको याद दिला दूँ, अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और इस रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करना ना भूलें। वाव, ये देखिए फ्रेंड्स, तो पूरे 20 मिनट हो चुके हैं। लग रहा है कि हमने इसे कढ़ाई में बनाया है, बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे कि हमने इसे अवन में बनाया है। कितना बढ़िया कलर आया है, कितने अच्छे तरीके से देखिए सिक चुका है। आप देख सकते हैं गेहूं के आटे का बहुत ही हेल्दी ये pizza है, प्रोटीन से भरपूर है, आप इसे ज़रूर बनाएं। चलिए इसे निकाल कर ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। जब ये ठंडा होगा फिर हम इसे कट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, pizza अच्छे से ठंडा हो गया है। चलिए इसे कट कर लेते हैं। तो इस तरीके से इस टेस्टी से हेल्दी से pizza को आप एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बनाइएगा। यकीन मानिए आप अपने ढेर सारे पैसे बचा सकते हैं और घर में सबके लिए इस pizza को बना सकते हैं बहुत ही सस्ते में। वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ पे। तो आप भी इसे बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए और मैं आपसे फिर मिलती हूँ एक और ऐसी ही डिलीशियस सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and thanks for watching. Take care.